Kaise हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। Welcome है आप सभी का आज की इस वीडियो में। बात करेंगे bitcoin की, crypto market की क्या हाल चल रहे हैं, लेकिन उससे पहले आप सभी को वेरी गुड मॉर्निंग। अगर आप bitcoin को देखेंगे तो सत्ताईस हज़ार आठ सौ पे लेवल है, है ना। अट्ठाईस हज़ार पे टिकने के बाद लेवल नीचे फिर से आए हैं जो एक्सपेक्टेड था bitcoin से। और अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ अगर आप देखो twenty eight thousand five hundred dollars कल हम फिर से चले गए थे सत्ताईस हज़ार पाँच सौ से अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ तक। और अगर आप देखो नाइट में, है ना, मतलब bitcoin ने जो हमको लेवल दिखाया वो सत्ताईस हज़ार दो सौ तक का भी दिखा दिया, लेकिन फिर से हम सत्ताईस हज़ार आठ सौ नौ सौ के अराउंड चल रहे हैं इस टाइम पे, मतलब अट्ठाईस हज़ार के करीब फिर से चल रहे हैं, है ना। तो बस मार्केट में वही गेम हो रहा है, bitcoin नीचे जाएगा लेकिन उसके साथ साथ लिक्विडेट करता हुआ जाएगा, है ना। तो लिक्विडेशंस भी होते रहेंगे साथ के साथ। और ये सिर्फ और सिर्फ जो अप डाउन आप देख रहे हो सत्ताईस हज़ार अट्ठाईस हज़ार, जो अगर आप देखो सात सौ आठ सौ डॉलर का तो यहीं से जंप लग गया है, है ना। तो इतना जंप क्यों लग रहा है? इतना जंप लगने का रीज़न एकदम क्लियर है कि जो पोजीशंस हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा लिक्विडेट किया जा सके, चाहे वो लॉन्ग्स की हों चाहे वो शॉर्ट्स की हों। bitcoin हर तरह से कोशिश कर रहा है कि हर तरह से जो है सभी पोजीशंस को जो है लिक्विडेट किया जाए। ये मार्केट की ये अपनी एक चाल है, ठीक है। तो अभी सत्ताईस हज़ार आठ सौ पे लेवल हैं bitcoin के, और बहुत सारे कॉइन्स आज बहुत अच्छा पंप कर रहे हैं, जिसके अंदर डॉज कॉइन है ना। डॉज कॉइन का पंप करने का रीज़न elon musk, उन्होंने पूरा Twitter का लोगो ही चेंज कर दिया है और जल्दी अब आपको Twitter पे डॉज कॉइन दिखने वाला है। अब आपको वो चिड़िया नहीं दिखेगी, डॉज कॉइन दिखेगा। तो बिल्कुल डॉज कॉइन अगर आप देखेंगे अभी भी पच्चीस परसेंट प्राइस ऊपर चल रहे हैं डॉज कॉइन के। प्राइस और भी बढ़ सकते हैं क्योंकि कुछ काम ही ऐसा बड़ा किया है डॉज कॉइन को लेके elon musk ने, ठीक है। तो प्राइस बढ़ने के चांसेस और ज़्यादा हैं यहाँ पे, ठीक है। तो थोड़ा सा नज़र रखें डॉज कॉइन के ऊपर। अभी जो करंट लेवल आ चुका है zero point zero nine seven का आ चुका है डॉज कॉइन का। तो सबसे पहले अगर आज हम आज के टॉप गेनर्स की बात कर लें, जो आज कहते हैं ना कि जो गेनर्स होते हैं वो प्रॉफिट बरसा रहे होते हैं अपने होल्डर्स में, तो आज कौन से ऐसे कॉइन्स हैं जो प्रॉफिट की बारिश कर रहे हैं अपने होल्डर्स के ऊपर? सबसे ऊपर है डॉज कॉइन। अगर आप देखो इतना बड़ा यहाँ पे डॉज कॉइन के अंदर वॉल्यूम, अगर आप लास्ट ट्वेंटी फोर आवर का वॉल्यूम देखते हैं, जो कि अपने आप में बहुत बड़ा और ह्यूज नंबर है वॉल्यूम का, है ना, जिसकी वजह से चौबीस पच्चीस परसेंट डॉज कॉइन ऊपर चल रहा है, है ना। और रैंक आ चुकी है डॉज कॉइन की आठ के ऊपर। इसके अलावा सोलर की बात कर लूँ, टॉप हंड्रेड में आ गया ये कॉइन पिछले सेवन डेज़ के अंदर, और ज़ीरो पॉइंट सेवन एट पे लेवल अभी चल रहा है, थर्टीन परसेंट ये भी ग्रीन में चल रहा है। इसके अलावा इंजेक्टिव चल रहा है फाइव परसेंट Mask seven percent, Chiliz six percent. इसके अलावा अगर हम टॉप 500 की बात कर लें तो आइकॉन आईसीएक्स जो दो दिन पहले पंप कर रहा था वो फिर से 37 परसेंट ग्रीन में आ चुका है। आज फिर से आइकन है ना, आईसीएक्स भी बोल सकते हो, डॉज कॉइन चल रहा है। उसके बाद जेड आर एक्स भी चल रहा था दो दिन पहले, आज फिर से 16 परसेंट है। वी बी जी चल रहा है 16 percent, I O T X small crypto coins है ना, आपने होट देखा होगा अभी दो दिन पहले, अब आई ओ टी एक्स आ रहा है। तो किस तरह से छोटे कॉइन्स स्पाइक ले रहे हैं, ये सिर्फ एक सिग्नल है, क्लियर इशारा है कि आगे बुलरन में क्या हो सकता है छोटे कॉइन्स का। इसके अलावा टोमो की बात कर लूँ, फिर से 12 परसेंट चल रहा है, और रेवन कॉइन, मार्बलेक्स, डॉज elon musk की जहाँ तक बात करता हूँ ग्यारह परसेंट, फ्लॉकी इनू दस परसेंट है ना। तो ये हैं आज के टॉप गेनर्स। नेक्स्ट अपडेट है यहाँ पे Binance को लेके। Binance सीजी ने यहाँ पे कुछ चीज़ें क्लियर की हैं। आपको पता है टाइम टाइम पे फड भी आते रहते हैं मार्केट के अंदर, और CZ says Interpol red notice rumour are FUD. तो एक जो फड यहाँ पे जो हमको देखने को मिल रहा था वो रेड नोटिस किसका, इंटरपोल का। And the world largest crypto exchange Binance has seen its market dominance dwindle following the CFTC lawsuit last month. तो अब देखो लॉ सूट हुआ, Binance थोड़ा सा इफेक्ट हुआ था उस टाइम पे, उसके बाद अब सारी चीज़ें ट्रैक पे हैं, है ना। अगर कुछ भी होता है वो सिर्फ टेम्परेरी होता है। और America's war on crypto has targeted Binance, the world largest crypto exchange. In late March the commodity future trading commission unleashed a barrage of accusation against Binance and CEO Changpeng Zhao. एक तरह से CFTC का हमने लॉ सूट देखा और उसके बाद जो है Binance सीजी ने अब यहाँ पे ये भी क्लियर किया है कि जो फंड्स हैं वो सिर्फ फंड ही होते हैं, और CZ says Interpol red notice rumours are FUD, ये एक फंड है। अभी दो दिन पहले हमने आपके साथ एक अपडेट शेयर किया था डॉज कॉइन का, जिसके अंदर 44 बिलियन डॉज कॉइन निकल के आए थे, है ना। मतलब डॉज कॉइन वेल्स कुछ ना कुछ कर रही थी एक दो दिन, अगर हम पिछले दो तीन दिन की बात कर लें, जब भी वेल्स के अंदर कुछ होता है ना किसी कॉइन को लेके, तो इशारा क्लियर होता है या तो पंप या डंप, और मोस्टली हमने देखा पंप ही देखने को मिलता है। डॉज कॉइन वेल एक्यूमुलेट अगर आप देखो यहाँ पे 1.4 billion Dogecoin in three month as top meme coin shows अच्छे साइन। अगर आप देखो अभी अच्छे गेन्स हमको देखने को मिल रहे हैं, और डॉज कॉइन वेल्स ने पिछले तीन महीने के अंदर इतना डॉज कॉइन की जो क्वांटिटी है वो अपने बैग में ऐड किया है, है ना। तो धीरे धीरे जो वेल्स कर रही हैं उनका रिजल्ट आपको अब दिख रहा है चार्ट्स के ऊपर। और डॉज कॉइन का प्राइस और भी बढ़ सकता है, क्यों? क्योंकि elon musk ने जो पत्ता इस बार फेंका है वो बहुत बड़ा है, है ना।
नेक्स्ट हम बात करेंगे shiba inu coin के बारे में। shiba inu की जहाँ तक हम बात करते हैं 10 से 11 की सीरीज़ पे आया है, मतलब एक स्टेप ज़रूर shiba inu का बढ़ा है, लेकिन इतना इनफ नहीं है। चिपका हुआ है shiba inu फेविकॉल लगा के, कहाँ पे 10, 11, 12, 13 इन्हीं रेंज में घूम रहा है। ऊपर जाता है तो 15 तक जाता है, वापस इन्हीं लेवल्स पे आ जाता है, नीचे जाता है तो 5 0 पे जाता है, फिर से वापस इन्हीं लेवल्स पे आ जाता है। तो यही कहानी चल रही है। डॉज कॉइन का पंप चल रहा है इस टाइम पे बहुत बढ़िया। अब आपको नज़र रखनी है shiba inu पे भी। जी हाँ, shiba inu का भी पंप कभी भी हम देख पाएंगे और बड़ा पंप डेफिनेटली, है ना। ये जो लेवल्स जो चिपके हुए हैं, जिन पे स्टेबल है, है ना, जब तक ये लेवल shiba inu के छूटेंगे नहीं, मतलब कोई बड़ा पंप नहीं आएगा। क्योंकि इसने अगर आप देखो shiba inu का, अगर हम shiba inu के अगर मैं पिछले कुछ महीनों की बात करूं, 2022 की बात करूं, तो shiba inu जो लेवल हिट करके आया, अगर आप देखोगे यहाँ पे, वो लेवल है 1800 तक का हाई। जो हाई लगाया था shiba inu ने लो लेवल जाने के बाद, वो सीधा 1800 तक का एक, एक बार हाई लगाया हुआ है। उसके बाद दूसरी बार यहाँ पे कोशिश की, फिर से नीचे आ गया, तीसरी बार कोशिश की, फिर से नीचे आ गया, है ना। तो अब जब भी बड़ा पंप आएगा तो ये 1800 क्या, इसको ब्रेक करके जो लेवल्स हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं 0.4 टाइम 0, 25, 30, है ना, इस सीरीज में जब shiba inu पहुंचेगा तब shiba inu के लिए थोड़ा एक अलग सिचुएशन होगी और उसके लिए shiba inu को बहुत बड़ा पंप चाहिए, है ना। और वो बड़ा पंप एकदम से ही आएगा। shiba inu जितना आपको वेट करवा रहा है, जितना आप पेशेंस रख रहे हो shiba inu को लेके, वो सारी कसर एक ही बारी में निकाल सकता है shiba inu. इतना पोटेंशियल shiba inu के अंदर है, है ना। तो एक मार्केट के अंदर सेंटीमेंट भी ये हो गया कि अब shiba inu से कुछ नहीं होगा, shiba inu डेड हो चुका है। बस जब shiba inu डेड सुनने को मिल जाए ना, उसके बाद ही असली खेल होगा, ठीक है। तो थोड़ा सा जहाँ इतना वेट किया है, वेट करने में ही आपको अच्छा रिवॉर्ड मिलेगा, ठीक है। ज़्यादा जल्दबाजी करने में कुछ नहीं होगा। वेट करेंगे तो यही shiba inu आपको बहुत बढ़िया रिवॉर्ड दे सकता है बाकी सभी कॉइन से। और जो लोग डेड बोल रहे हैं उनको भी कहीं ना कहीं पिक्चर दिखा सकता है आने वाले टाइम के अंदर। तो थोड़ा सा shiba inu पे भी नज़र रखें इस टाइम पे। डॉज कॉइन का पंप आ रहा है तो shiba inu में भी फ्लक्चुएशन हमको देखने को मिल सकते हैं। तो bitcoin फिर से आ चुका है, अगर आप देखो 28,000 के लेवल के ऊपर। जी हाँ, 27,800 डॉलर पे आ चुके थे हम और अब जो है 28,000 के लेवल को फिर से टच कर लिया है bitcoin ने, ठीक है। तो मार्केट में सिर्फ और सिर्फ गेम हो रहे हैं, तो थोड़ा सा संभल के ट्रेड कीजिए।
नेक्स्ट हम बात करेंगे वेल्स की तरफ से कुछ अपडेट है। गाला को लेके बैक टू बैक बाइंग्स हो रही हैं। बीच में गाला अभी कुछ दिन पहले पंप भी कर रहा था, फिर से गाला खरीदे जा रहे हैं। Blue whale double zero seven nine just bought twenty six million Gala coins, है ना, जिनकी वैल्यू वन मिलियन डॉलर्स की है। तो 26 मिलियन गाला गेम्स यहाँ पे फिर से खरीदे गए हैं इस वेल की तरफ। इसके अलावा अगर आप देखोगे 30 लाख मैटिक, है ना, 29 लाख है और 30 लाख अगर आप देखो पूरा नंबर और तीन पॉइंट तीन, three point three million dollars के। और ये जो वेल है पहले भी खरीद चुकी है मैटिक कॉइन्स, तो बैक टू बैक मैटिक्स को लेके भी बाइंग हो रही है और फिर से 30 लाख मैटिक यहाँ पे वेल्स ने अपने बैग में ऐड कर लिया। लास्ट एंड फाइनल में हम बात करेंगे रॉकेट पूल की। जी हाँ, एक अपग्रेड होने वाला है इनका, जिसको आप एटलस अपग्रेड भी बोल सकते हो। 18 अप्रैल की डेट आप यहाँ पे नोट कर लो, ठीक है। Atlas is ready for launch, get ready for a more powerful Rocket Pool, improved protocol efficiency, higher node operator reward और greatly boosted R ETH capacity और स्टिल फुली परमिशनलेस। तो ये सारी चीज़ें जो हैं आपको देखने को मिलेंगी एटलस जो लॉन्च होने वाला है 18 अप्रैल को, है ना। तो एक अपग्रेड रॉकेट पूल का हमको देखने को मिलने वाला है। आज की इस वीडियो को करते हैं यहीं पे। वीडियो पसंद आया लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। कोई भी क्वेश्चन कोई भी सवाल है पूछ सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम Twitter के लिंक हैं, ज्वाइन नहीं किया तो कर लेना, कोई अपडेट मिस नहीं होगा। किसी भी क्रिप्टो में इन्वेस्ट कर रहे हैं हमेशा अपनी रिसर्च करें, वो बेहद ज़रूरी होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।